गुड मॉनिंग स्टुडेंट आज आग वीडियो नमबर नाइन देखेंगे चैप्टर है आपका एट और चैप्टर का नेम है इंकम डिटेमिनेशन एंड मंटिप्लायर इस टोपिक का ठोटिकल पार्ट सो कम्प्लेट हो चुका था वीडियो नमबर शिक्स तक इसलिए आपको प्रक्टिकल समझा रहा हूं ठीक है इसमें देखिए पहले आप प्रीवेश वीडियो देखें वीडियो नमबर एक सैवन और सिक्स एट वीडियो देखें जिससे आपको अनसोल्ट प्रक्टिकल में आपको प्रोब्लम नहीं आएं क्योंकि मैंने आपको पहले बता हैं और फिर छोड़ेते हैं एक्जाम में ऐसा नहीं है इसके प्रक्टिकल ज्यादा हाड नहीं है रेगुलरली वह प्रक्टिकल चल रहे हैं जो चैप्टर सैवन सोरी वीडियो नंबर सैवन वीडियो नंबर एट के अंदर थे और इस तरीके इससे जो मैथड हैं मैं हर वीडियो में अलग-अलग मैथड लेके आ रहा हूं हर वीडियो में अलग-अलग मैथड लेके आ रहा हूं हर कुश्चन के अलग-अलग मैथड से क्यूंकि इससे यह फायदा होगा कि मैं आपको एक ही कुश्चन समझा रहा हूं वीडियो के माद् तो आपको problem नहीं आएगी question करने में ठीक है अब आप ये वाला question लेखिए in an economy in an economy marginal propensity consume mpc is 0.75 if investment expenditure in increase by 500 crore calculate the total income total increase in income and conception expenditure हमें क्या निकालना है change in income और conception change in income और conception निकालना है हमें क्या दे रखा है 500 crore investment दे रखा है change in हमें mpc दे रखिये तो हमारा mpc का mpc 0.75 दे रखिये तो हमारा जो formula होता है आपको पता है clear हो गया आपको यहां तक आपको इस chapter का यह जो मैंने आपको बताया है यह question है अभी मैं इसका solution करूँगा ठीक है फिर एक बार question पढ़ देता हूं देख लिए हर बार आपको यह ध्यान रखना है paper में जब भी भी question आता है paper में यह जो भी question आता है तो आप उसको two बार reading करें क्योंकि आप एक बार reading करके छोड़ देते हैं कि हमें नहीं आता ऐसा नहीं है आप two बार reading करें और फिर उसको देखें जैसे in an economy marginal propensity to consume is 0.75 if investment expenditure in increase by a 500 crore calculate the total increase in income and consumption expenditure clear हो गया अब देखिए बेटा यह question मैंने आपको two बार reading करने को बोला था two बार reading कर लिया ठीक है अब देखिए क्या निकालना है in an economy marginal propensity to consume 0.75 तो देखिए हमें multiplier हमें multiplier का जो formula है इसको k से denote करते हैं clear किस से करते हैं k से one upon में one minus mpc one upon में one minus mpc clear हो गया अब one का one one को मैंने आपको बताया था hundred मानते हैं क्या मानते हैं hundred point 75 इसको solution करेंगे तो one upon में point 25 ठीक है यहां तक आगया के लिए solution करने के 75 मैंने कैसे लिया देखो marginal propensity mpc marginal propensity to consume दे रखा है मैंने कहीं निकाला नहीं है इसमें ही दे रखा है कुछ से में देख लीजे 75 को solution किया 25 point हटाया तो उपर hundred हो जाता है और नीचे 25 मनला 25 point हट जाता है अब इसका division देखे 25 बंजा 25 25 फोर जा ठीक है clear आ गया यहां तक हमारा clear है 4 अमारा के आग चुका है अब आगे बढ़िये if investment expenditure increase by 500 करोड मैंने आपको बताया था कि increase मनलब change हो रहा है ना investment में तो हमारा change in investment दे रखा है change हो रहा है और क्या नहीं दे रखा income नहीं दे रखा तो हम के का जो दूसरा formula होता है आपको पता है change in income अपोड में change in investment होता है ना change in income अपोड में change in investment change in investment के लिए अब देखिए हमें क्या दे रखा है change in income नहीं दे रखा change in investment दे रखा है और के हमने निकाल लिया clear तो solution करेंगे ठीक है clear हो गए यहां तक change in income change in investment यह नहीं दे रखा के दे रखा है के कितना निकाला 4 और change in income नहीं दे रखा और investment 500 करो यहां तक clear है फिर एक पर आपको repeat कर देता हूं multiplier आपका k है और 1 अपोन में 1 माइनस mpc ठीक है और 1 माइनस 1.75 75 आपको mpc दे रखा है और 1 अपोन में 25 clear है यहां तक आप देखिए 100 अपोन में 25 solution किया 25 बंजा 25 25 फोर जा 100 clear है यहां तक अब देखिए k हमारा k क्या है change in income यह मैंने आपको बता आया था जब यह question में expenditure increase by investment, increase by income यह दी यह आ जाते है तो हमारा यह वाला formula लग जाता है ठीक है change in income upon a change in investment clear है यहां तक उसके बाद अब हमने solution किया के अबने निकाल लिया था 4 और income हमारे पास नहीं है question mark लगा रखा है और 500 यहां तक का clear हो गया आपको यहां तक क्या clear है बेटा देखिए बेटा यहां तक क्लियर हो गया यहां 4 और 500 आपको भी मैं बताया था change in income को क्या बोलते है डेल्टा वाई sorry बेटा डेल्टा वाई और इसको बोलते है डेल्टा आई clear है यहां तक तो हमारा अब देल्टा क्या दे रखा है डेल्टा वाई नहीं दे रखा न तो देल्टा वाई को आगे करते हैं ठीक है equation बनाते हैं और 5,420 500 इंटू 4 तो 2000 क्रोड clear 2000 क्रोड आपका क्या आगया के ठीक है और हमारा के निकाला के निकाले के बाद हमने यह निकाला और 2000 क्रोड आपका change in income आगई हमारे पास क्या निकल गया यह वाला निकल गया क्या निकल गया increase in income पूछी थी न टोटल income यह हमने 2000 क्रोड increase हुई है ठीक है यहां तक का screenshot ले लिजे बेटा फैसे मैं आगे करा सको फिर consumption expenditure यहां तक का screenshot ले लिजे एक बार ठीक है ले लिए बेटा एक बार मैं repeat कर देता हूँ इसको screenshot तो ले लिया होगा एक बार repeat कर देता हूँ multiplier के का formula 1 upon 1 minus mpc यह मैंने आपको change करके video number 5 या 6 में है देख लिजे उसको change कैसे किया था multiplier को ठीक है 1 upon 1 minus mpc mpc हमें दे रखा है 1 upon 1 minus 0.75 0.75 को 100 में से minus किया तो 1 upon 2.25 25 का point अटाया उपर double 0 हो गई 100 हो गई 25 बन जा 25 25 फोर जा 100 ठीक है इसके बाद हमने k का मैंने आपको बताया था जब increase पूछा जाए तो इस तरीके के formula change होता है k change in income delta y upon me delta i change in income upon me change in investment अब हमें change in income निकालना था तो हमें k दे रखा है k हमने निकाल लिया और 500 हमारा investment दे रखा है change होकर ठीक है तो हमने इसका solution किया equation बनाई यह delta y हो गया delta y हो गया delta y हमने change किया एक किसन में change किया तो इसको आगे लिया और इसको multiply कर दिया और 2000 करोड आपका क्या आगया change in income यहां तक सब का clear हो गया यहां का matter clear हो गया तो मैं इसको erase करूँगा ठीक है बेटा clear है यहां तक screenshot एक पर ले लिजे बेटा आगे देखिए हमने क्या निकालना यह delta y हमारे पास है delta i हमारे पास है और mpc हमारे पास है अब देखिए k भी हमारे पास है और हमें क्या निकालना है consumption expenditures तो देखिए consumption expenditure निकालने के लिए हमें mpc का formula लगाना पड़ेगा mpc का जो formula होता है delta c upon me delta y mpc का जो formula होता है delta c upon me delta y clear है यहां तक अब देखिए delta c का जो formula delta c का मदलब change in consumption और delta y का मदलब change in income जो हमने निकालने है अब हमने क्या निकाला mpc हमारे पास है हमारे पास कितना है mpc 7.75 है change in delta c हमारे पास नहीं है और delta y भी हमारे पास है निकालने हमने 2000 करोड ठीक है अब देखिए बिटा अब आप सोच दोंगे सर यह आपने सीधा formula mpc का change क्यों किया है consumption expenditure पूछते हैं तो हमें mpc का जो formula है delta c और change in consumption अपने delta y change in income यह वाला formula लगाना है और इसको इसमें set करना है इसके अलाबा इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना ठीक है अब इसको solution करना है delta c को हम आगे लेते हैं ठीक है delta c को अपने आगे लेते हैं और multiply करते है 2000 into 0.75 करोगे तो कितना आया ठीक है और 3,0 ठीक है और 0.2 के बाद है तो यहाँ लगा दिया तो अपने पास कितना हुझा 1500 करोगे ठीक है यहाँ तक का clear हो गया आपको यहाँ तक बिल्कुल clear है clear है बेटा तो देखिए मैं फिर अगें repeat कर देता हूँ हमने पहले क्या निकाला के निकाला multiplier निकाला के का formula होता है 1 minus 1 माईनस MPC and 1 माईनस MPC clear यह वाला formula होता है उससे हमने क्या निकाला 4 निकाला फिर हमने क्या निकाला income changing income का निकालने के लिए हमने किसका formula लगाया के का ही लगाया जो change in इसमें होता है change in income upon me change in investment हमें के निकाला था के हमारे पास दे रखा था तो हमने solution किया change in income इतनी आ गई ठीक है फिर हमने क्या निकाला consumption expenditure consumption expenditure कैसे निकला MPC का formula लगा कर MPC का ये वाला formula delta C upon me delta Y लगा कर अब delta C upon me delta Y का मतलब C का मतलब consumption हो गया change in consumption delta Y का मतलब निकाला का change in income 0.75 हमारे पास MPC दे रखा था शुरू में उसके बाद हमने change in income हमने निकाला क्योंकि इसको ये नहीं निकलेगा तो हमारा MPC का formula consumption expenditure नहीं निकलेगा तो पहले change in income निकालना जरूरी है ठीक है या चाहिए जरूरी नहीं है कि change in income ही निकालो हमारे पास change in income दे रखा है investment पूछ ले changing तो हमने investment निकालके फिर income का formula लगा के करना होगा तो ऐसा बदल सकते हैं ये चीछ ध्यान रखिए या increase आपको income दे रखा है या income भी दे सकता है और investment पूछ सकता है तो गबराने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी आपको वही question करना है बैस आपको change in income की जिगा है investment चेंज हो जाता है आपको investment निकालना होगा अब आपने income निकालना है फोर्मला वही लगेगा setup वही होगा आपका solution भी व फिर उसके बाद solution किया डेल्टा सी माला change in 2000 into 0.75 solution किया इस तरीके से पॉइंट हट गया तो 1500 करोड आपका क्या आ गया change in माला consumption आ गया डेल्टा सी change in consumption आ गया ठीक है पहले आप screen sort ले दीजिए बेटा साथ-साथ आप से ये भी मेरी request है आप सब अपने notes भी complete रखें और साथ-साथ notes भी बनाते हैं यदि कोई video आप देख भी रहे हैं सब आप देख रहे हैं obviously आप 12th class के हैं और जो chapter चल रहा है notes भी साथ-साथ बनाएए और आप practical भी साथ-साथ करिए क्य आप अपना solution practical में हर एक वीडियो में जो अब भी अब जो वीडियो आ रही हैं release हो रही है जो वीडियो हर एक वीडियो में आपको एक method का question समझा रहा हूं उस method से आप किसी book से में यदि matter आता है ज़रूरी नहीं है कोई book आप related कर रहे हो कोई दूसरे की book रहे हो कोई writer की रहे है कोई anxiety हर बुक से आप से यह कह रहा हूं कोई भी book आप यदि करते हो तो आपको इस method के question आपको मिल जाएंगे तो हर एक वीडियो में अलग-अलग method के question मैं आपको लेकर आ रहा हूं तो इसलिए आप हर एक वीडियो देखें जिससे आपको solution करने में दिक्कत नहीं ह यदर इस वीडियो में आपको कोई problem आ रही है या कोई इसको solution समझ में नहीं आ रहा कोई topic समझ में नहीं आ रहा तो next video video number 10 में जरूर आपका solution किया जाएगा मेरे comments box में जो भी आपको लिखना है जैसा भी आपको solution समझ में नहीं आ रहा या इसको repeat करवाना है या इसको आप को दुबारा solution करवाना है या इस type के कोई question करवाना है तो आप मेरे comments box में उस question को डालिए जिसका मैं solution अच्छी तरह से कर पाऊं ठीक है, thank you, have a nice day यदि वीडियो अच्छी लगे तो like भी जरूर करें